कहते हैं ब्रह्मा की नगरी पुषकर में जब माता रानी का बुलावा आता है तो कोई भी बादा उनके दर्शन से नहीं रोप पाती यह शास्वा सत्य आज एक बार फिर मंदिरों के नगरी पुषकर के प्रमुख आंचले के मेलों में से एक रतना गिरी परवत परिस्थित जगत पिता ब्रह्मा जी की पहली धर्मपत्नी सुआगदात्री सावित्री माता मंदिर के दो दिफ्सिय मेले में देखने को पिला यहां का रोब्वे बिगत नौ दिनों से खराब होने के कारण माना जा रहा था कि इस बार उतनी तादात में महिला श्रधालू मातारानी के दर्शन नहीं कर पाएंगी लेकिन आस्था की दोर से बंदी महिला श्रधालू ने पैदल ही मातारानी के दर्शन किये जिसमें पूरी रात माता जी पर आधारिक भजनों की प्रस्तुति दे कर भक्तों को भाव विबोर कर दिया। करती हैं तता यूवतियां सुयोग गवर प्राप करने के लिए मा सावित्री की इस दिन पूजा आर्चनकर मनो काम न मांगती हैं। पुजारी परिवार द्वारा माता की साथ जहकियों के सुरूपों में अलग अलक्षन गार किया गया। मंदिर एवं तलेटी में मेले को सफल भरवाने के लिए अलग-अलग कमेटियों को गठन किया गया था। दो और तलब है कि मेले में हजारों की तादात में राजपूर मेला हैं इस दिन मा की पूजा करती हैं जिनकी आवक शुक्रवार अलसुपे से ही शुरू हो गई। दो दिवसी है सावित्री माता के मेले की भवेता को लेकर मंदिर पुजारी उपखन प्रशाशन और पुलिस सहीत विभिन विवागों द्वारा तैयारियों को अंतिर भूप दिया गया। मेले में पहाडी मार्ग में सुरक्ष विवस्ता को लेकर मेला शेतर में पुलिस जापता भी तेनात रहा। पाली का प्रशाशन द्वारा मंदिर परिसरे और मेला शेतर में विशे साफ सफाई कराई गई। वहीं दिस कौम ने भी पहाड के शिखर पर लटक रही बिजली की खंबे को अटवा दिया। पाली का अधिक्स श्योप्षरूप महर्शी ने अपनी पार्शलों की टीम के साथ मेला शेतर में विवस्ताओं का जाए जा लिया। अधिक्स्टाइन के लिया।